हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो अदानी पावर जैसे कि आप सब देख रहे हैं कि, कि लोअर पर लोअर सर्किट मार रहा है फाइव परसेंट के आसपास की। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि क्या इसके अंदर दिक्कत है और ये कहाँ तक नीचे लुढ़क सकता है। और मुझे ऐसा लग रहा है कि ये शॉर्ट टर्म में इसके अंदर एक छोटा सा बाउंस बैक भी आ सकता है, तो अच्छा खासा एक ट्रेड भी बन सकता है। और जो मेन खास चीज़ है कि इसकी जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है वो जब आप देखोगे तो आप शौक रह जाओगे। कई चीज़ें हैं तो वीडियो जो है पूरा देखें सबसे पहली बात। तो यहाँ पर देखें तो बताया जा रहा है कि ये कल की रिपोर्ट है कि जो M S C M S C I है, यानी कि मॉर्गन स्टैनली कैपिटल इन्वेस्टमेंट, ये एक म्यूचुअल फंड है और आप सब जानते हैं बहुत बड़ा है। और इसने जो है अपना वेटेज जो है वो कम करना, जो रिडक्शन करना चालू कर दिया है अदानी ग्रुप के अंदर और ख़ास करके अदानी पावर के अंदर यहाँ पर बताया जा रहा है। और इसकी जो अर्निंग है वो भी काफ़ी जो है एक कम आई है, ऑलमोस्ट जो है नेगेटिव अर्निंग, नेगेटिव तो नहीं कह सकेंगे लेकिन बहुत ही ज़्यादा कम प्रॉफिट में आ गया है। यहाँ पर अगर आप देखें तो ये इसकी रिपोर्ट आप देख देख सकते हैं कि अदानी पावर जो है उसने जो है अपने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट जो पेश किए उसको अभी हम देखेंगे पूरे एक तरीके से। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कल इसकी प्राइसिंग जो है एक सौ बहत्तर रुपये के ऊपर क्लोज हुई। इसका जो नेट प्रॉफिट और अर्निंग है वो हम आने वाला आने वाले समय में अभी इसी वीडियो के अंदर देखेंगे। यहाँ पर आप देखें तो ये 96 परसेंट जो है इसका प्रॉफिट कम हुआ है। और यहाँ पर बताया जा रहा है कि क्यों इसकी रेवेन्यू एक्चुअली जो है वो ठीक ठाक रही, लेकिन इसका जो प्रॉफिट है वो घटा है क्योंकि इसका जो डिप्रेसिएशन यानी कि जो खर्चा था, फ्यूल टैक्स सॉरी फ्यूल का जो खर्चा था, आप सब जानते हैं कि क्रूड के ऑयल जो है वो क्रूड ऑयल के प्राइसेस भी ज़्यादा थे और उस वजह से जो है इसका जो खर्चा थे वो ज़्यादा थे, उस वजह से जो है इसका नेट प्रॉफिट काफ़ी जो है कम आया है 96 परसेंट, जो ऑलमोस्ट आप ये कह सकते हैं कि ये बहुत ही ज़्यादा कम आया है। और यहाँ पर देखें <clears throat> तो आगे बताया जा रहा है कि इसका जो अर्निंग बिफोर टैक्स है ईबीटा, वो अगर देखें तो वो ठीक ठाक रहा 2000 करोड़ से उसी के आसपास रहा, एकदम फ्लैट सा, लेकिन प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो है वो काफ़ी कम रहा है। और यहाँ पर अगर देखें <clears throat> तो जैसे कि आप यहाँ पर बताया जा रहा है कि हिडनबर्ग का जब इसके ऊपर अटैक हुआ अदानी ग्रुप के ऊपर, तब से लेकर अब तक जो है सबका सब इसका जो कच्चा चिट्ठा जो अभी तक चल रहा था, एक आप ये कह सकते हैं जो बबल हो थोड़ा जो बबल था अदानी ग्रुप का वो जो है ब्लास्ट होना चालू हो गया है। यहाँ पर अगर आप देखें तो जैसे कि मैंने बताया कि मॉर्गन स्टैंड एम एस सी आई मतलब कि मॉर्गन स्टैनली कैपिटल इन्वेस्टमेंट ने कहा है कि investor in Adani group securities should no longer be design as free float and it is reviewing this status. ये अपने स्टेटस को वापस से जो है रिव्यू करेंगे कि इसके अंदर कितना जो है होल्डिंग रखना चाहिए। अभी तक इसकी होल्डिंग अच्छी खासी थी, अब उसको ये कम करने जा रहे हैं, ऑलरेडी कम कर दी होगी क्योंकि काफ़ी दिनों से इसके अंदर एक अच्छी खासी बिकवाली भी चालू है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि और पहले जो इसका वेटेज था वो अठारह परसेंट के आसपास था। Adani power is also part of the M S C I India index with weightage of eighty basis point, अठारह परसेंट के आसपास जो है इसका वेटेज था। और यहाँ पर अब इसके फंडामेंटल भी ज़रा हम देख लेते हैं। <clears throat> आज इसका प्राइस अगर देखें तो वन सिक्सटी फोर के ऊपर क्लोजिंग हुई, सिक्सटी थ्री करोड़ थाउजेंड करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है। पी रेशियो जो यहाँ पर ये दिखाया गया है कि छः के आसपास का पी रेशियो, लेकिन ये कम इसलिए दिखा दिख रहा है क्योंकि ये कुछ इसकी अदर इनकम थी जो कि पिछले क्वार्टर में आई थी। यहाँ पर अगर आप देखें तो इसका रिटर्न ऑन इक्विटी और वो का अच्छा खासा यहाँ पर दिख रहा है। फिफ्टी टू वीक हाई अगर देखें तो चार सौ तैंतीस रुपये के आसपास का, लेकिन ये तब की बात है जब इसके अंदर जो है अदानी सारा का सारा ग्रुप जो है ऊपर था।
अब इसके अंदर देखें तो ये इसका फाइनेंशियल रिजल्ट जैसे कि आप देख सकते हैं ये आ गया है दिसंबर क्वार्टर का रिजल्ट। अगर हम ईयर ऑन ईयर देखें, ये कंसोलिडेशन रिजल्ट है, तो इसका जो रेवेन्यू है वो इसके अंदर अच्छी खासी बढ़त है, ये आपने पहले भी देखा। लेकिन इसका जो नेट प्रॉफिट है जो कि 218 करोड़ था वो सिर्फ और सिर्फ 8 करोड़ के आसपास का रह गया है। उसका रीज़न एक ही है, जैसे कि रिपोर्ट में बताया गया है कि खर्चा जो है, फ्यूल कॉस्ट जो है वो काफ़ी ज़्यादा थी इस क्वार्टर के अंदर, इसी वजह से जो है इसके अंदर इसका नेट प्रॉफिट बहुत ही कम यहाँ पर आया है। और हालांकि रेवेन्यू बढ़ी है वो काफ़ी अच्छी खासी बात है यहाँ पर। और ये इसका ईयर ऑन ईयर रिजल्ट भी अगर आप देख इसके अंदर सेल्स के अंदर देखें तो एक अच्छी खासी बढ़त देखने को मिली और इसका जो नेट प्रॉफिट है ये साल दर साल अगर देखें तो बढ़ने की गुंजाइश है। लेकिन इस साल यहाँ पर ये जो दस हज़ार करोड़ के आसपास का एक प्रॉफिट जनरेट कर रहे हैं, मुझे नहीं लगता कि ये इतना अब आएगा। और ये इसका बैलेंस शीट में अगर इसकी मैं बोरोविंग की बात करूँ तो अच्छा खासा कंपनी के ऊपर डेट है पैंतालीस हज़ार करोड़ का, तो ये भी थोड़ा सा एक चिंता का विषय है। हालांकि अदानी ग्रुप का है, हो सकता है कि वो कुछ ना कुछ मैनेजमेंट कर ले, लेकिन इतना ज़्यादा कर्जा ये भी थोड़ा सा कंसर्न है। अब ये इसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न ज़रा देखिए, प्रमोटर के पास तो 75 परसेंट के आसपास का स्टेक है, ठीक है। यहाँ पर जो चीज़ मुझे लग रही है, एफ I S अगर आप देखें तो इसने पिछले क्वार्टर से, सितंबर क्वार्टर से इस क्वार्टर के अंदर ऑलरेडी थोड़ी सी हिस्सेदारी कम की है, लेकिन इससे जो है अभी जो मार्च क्वार्टर का रिजल्ट, इसका जो शेयर होल्डिंग पैटर्न आएगी इसके अंदर इसकी हिस्सेदारी बहुत ही कम होगी ऐसा मुझे लग रहा है। और यहाँ पर अगर आप देखें तो इसका डी I S की अगर बात करिए, इसका डी I S इसकी होल्डिंग ऑलमोस्ट यहाँ पर अगर देखें तो ज़ीरो हो गई है। ये चीज़ जो है मुझे शॉकिंग लगी, क्योंकि डी I S ने अगर आप देखें तो किसी का जो है ध्यान भी नहीं था। जून क्वार्टर में जो पाँच परसेंट की हिस्सेदारी थी एकदम से उस, उन्होंने बेच दिया और सारा का सारा माल अगर देखें तो पब्लिक के हवाले ही हो गया है, रिटेलर्स को चिपका दिया, ये सब कह सकते हैं, या फिर रिटेलर के पास आ गया है। सात परसेंट के आसपास की होल्डिंग सीधे सीधे अगर देखें तो बारह परसेंट के ऊपर की पब्लिक के पास होल्डिंग आ गई। और आने वाले मार्च क्वार्टर में अगर देखें तो ये होल्डिंग, शेयर होल्डिंग पैटर्न बिल्कुल ही अलग होगी। एफ I S के पास अगर देखें तो इसकी होल्डिंग बहुत ही कम हो जाएगी ऐसा मुझे लग रहा है, और जो पब्लिक के इसके जो हिस्सेदारी है वो बढ़ेगी। और डी I S जो है वो एकदम से ज़ीरो है, पहले से ही वो निकल चुके थे। कोई भी डी I S इसके अंदर मतलब कि म्यूचुअल फंड्स या फिर जो इंडियन जो भी इन्वेस्टर है वो इसके अंदर अभी नहीं है, कोई जो बड़ा इन्वेस्टर है वो एकदम ज़ीरो यहाँ पर है उसकी। तो ये थोड़ा सा शॉकिंग लगा मुझे। और अब इसके जो है हम देख लेते हैं इसके टेक्निकल चार्ट के ऊपर। तो अब यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं क्योंकि काफ़ी ज़्यादा गिरावट ऑलरेडी हो चुकी है। यहाँ पर अगर देखें तो एक हिंडनबर्ग की ये जब रिपोर्ट आई तब इसका प्राइस अच्छा खासा ढाई सौ रुपये के आसपास का, यहाँ से लेकर सौ रुपये के आसपास अभी यहाँ पर यह गिरावट ऑलरेडी आ चुकी है। यहाँ पर अच्छा खासा वॉल्यूम भी था पिछले दो तीन दिन पहले। और यहाँ पर देखें तो इसका आर एस आई जो कि सिक्सटी सोलह साढ़े सोलह के आसपास है, तो ये काफ़ी ज़्यादा ओवरसोल्ड हो चुका है। अभी ये सर्किट के ऊपर सर्किट लोअर सर्किट मार रहा है। आज भी अगर देखें तो ये पाँच परसेंट नीचे के सर्किट के ऊपर लोअर सर्किट के सर्किट के ऊपर बंद था। ये ओपन ही नीचे पर हुआ और बिल्कुल वहीं पर क्लोजिंग इसकी हो गई। तो कहीं ना कहीं लेकिन फिर भी मुझे ऐसा लग रहा है क्योंकि अगर आप देखें तो अब आप ध्यान से नोट करते जाइए। सबसे पहली बात कि सपोर्ट कहाँ पर है, कहाँ पर कहाँ से ये जो है बाउंस बैक आ सकता है इसके अंदर। तो इसका जो ये वीकली चार्ट है इसका, और इसका 200 वीक का जो मूविंग एवरेज है वो वन फिफ्टी सिक्स रुपीज़ है। तो यहाँ पर एक अच्छा खासा इसको सपोर्ट मिल सकता है। तो सोमवार को इसके ऊपर नज़र रखें। सोमवार को हो सकता है कि यहाँ पर ये इस लेवल्स को टच कर कर या थोड़ा सा इसके नीचे जाकर इसके अंदर एक फिर से एक तेज़ी, एक थोड़ी सी बाउंस बैक इसके अंदर अच्छा खासा आ सकता है और इसको फिर से 175 टू 180 तक ये जा सकता है। लेवल्स को नोट करते जाइए, मैं आखिर में फिर से आपको बताऊंगा। 156 रुपीज़ जो कि 200 वीक का मूविंग एवरेज है, काफ़ी बढ़िया सपोर्ट इसके लिए माना जाएगा। इसके नीचे अगर देखें तो ये अभी तक गया ही नहीं पिछले साल, पिछले कई महीनों में या पिछले कई सालों में, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और ये इसका मंथली चार्ट है। अब इसके अंदर भी अगर देखें तो अभी जो करंट मार्केट प्राइस इसका है वन सिक्सटी फोर रुपीज़, वो भी एक देखें तो अच्छा खासा सपोर्ट के ऊपर है यहाँ पर, क्योंकि आप ये इस कैंडल को ज़रा आप देखिए, ये मंथली कैंडल है, मंथली चार्ट है और ये तकरीबन 2021 की बात है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो अभी इस वन सिक्सटी फोर रुपीज़ के आसपास का इसने एक हाई बनाया था, वहाँ से इसने ये एक रेजिस्टेंट था तब <clears throat> और वहाँ से यहाँ पर अगर आप देखें तो ये 164 से वापस से अगर देखें तो हंड्रेड रुपीज़ तक इतना ज़्यादा करेक्शन इसके अंदर आया था। यहाँ पर सौ रुपये के आसपास एक अच्छा खासा इसने कंसोलिडेशन किया था, फिर इसके अंदर एक तेज़ी आई थी और फिर ये 400 तक गया था। तो जब ये 164 तब इसके अंदर एक ये एक रेजिस्टेंट था, तो अब ये एक सपोर्ट का काम कर सकता है। लेकिन हो सकता है कि ये पाँच दस रुपये ऊपर नीचे हो। 164 टू, ध्यान से सुनिए, वन सिक्स एक सौ छप्पन रुपये, मतलब कि ये जो है ये प्राइस जोन है, कहीं ना कहीं यहाँ पर एक ये इन द शॉर्ट टर्म की मैं बात कर रहा हूँ, ये सपोर्ट ले सकता है, यहाँ से एक बाउंस बैक आ सकता है। तो इसको आप नोट करते रहिए। और यहाँ पर ये फिर से मैंने जो है इसका डेली चार्ट लगाया है, और क्योंकि ये जो है लोअर सर्किट के ऊपर है तो इसके अंदर जो कैंडल जो है आपको बड़ी दिख नहीं रही होगी। और यहाँ पर अच्छा खासा अगर देखें तो वॉल्यूम देखने को मिला था, तकरीबन तकरीबन अगर देखें तो सौ मिलियन के आसपास, मतलब कि दस दस बारह करोड़ के आसपास, दस करोड़ के आसपास शेयर की यहाँ पर ट्रेडिंग हुई थी और अच्छा खासा डिलीवरेबल क्वांटिटी भी उठाई गई थी। हो सकता है किसी ना किसी एफ आई एस ने इसके अंदर बेचा होगा। तो जो चीज़ मुझे दिख रही है कि, और एक चीज़ आपको दिखा दूँ, यहाँ पर अगर देखें तो जी हाँ फ्रेंड्स, अगर ये वन फिफ्टी रुपीज़ को भी, जो कि वन फिफ्टी रुपीज़ के भी नीचे जाता है तो अब ये यहाँ पर जो ये मैंने मार्क किया हुआ है वन एक सौ छत्तीस रुपये, ये वहाँ तक जा सकता है। लेकिन यहाँ तक जब ये जाए उससे पहले इसके अंदर एक बाउंस बैक आना ज़्यादा पॉसिबिलिटी लगती है। तो आप ठीक से जो है वो भी आप नोट ज़रूर कर लीजिए। जैसे कि मैंने बताया कि इसके अंदर देखें तो one fifty to one fifty six और अभी ये करंट मार्केट प्राइस भी जो है उसका इसी लेवल के आसपास जो है एक अच्छा खासा इसको सपोर्ट मिल सकता है। यहाँ से एक तगड़ा बाउंस बैक आ सकता है जो कि इसको वन सेवेंटी फाइव से वन एटी तक ले जा सकता है आने वाले दिनों के अंदर, आने वाले हफ्ते के अंदर। लेवल को नोट ज़रूर कर लीजिए। नीचे में आप स्टॉप लॉस रख सकते हैं एक सौ पैंतालीस रुपये के आसपास का, अगर किसी को शॉर्ट टर्म में बाइंग करनी है तो स्टॉप लॉस ज़रूर रखें। इसके अंदर देखें तो ये एक, अगर आप देखें तो ये गिरती छुरी है और भी नीचे के लेवल देखने को मिल सकते हैं। ये मैं आपको क्लियरली बता दूं, अगर आपको सिर्फ आप सिर्फ ट्रेडिंग करनी है अभी तो ही आप इसको खरीदे, वरना ना खरीदे, इसको छोड़ दे। और अगर ये इसको ब्रेक करता है वन फिफ्टी रुपीज़ को या वन एक सौ पैंतालीस रुपये के, तो भी देखेंगे तो एक सौ पैंतीस रुपये तक ये आराम से जा सकता है नीचे में, जैसे कि हमने बताया, क्योंकि यहाँ पर भी एक अच्छा खासा सपोर्ट है। ये मैं शॉर्ट टर्म की बात कर रहा हूँ, थोड़ा सा लॉन्ग टर्म की अगर मैं बात करूँ तो इसके अंदर थोड़ा सा प्रेशर और बन सकता है, ऐसा मुझे लग रहा है। बाकी आने वाले समय में थोड़ा सा लंबा टाइम दे तब इसकी जो है हालत, इसकी सिचुएशन सुधर सकती है। वैसे कंपनी काफ़ी बढ़िया है, वो उसके अंदर कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ये हिंडनबर्ग की रिपोर्ट की वजह से जो है अभी इसके अंदर प्रेशर, क्योंकि पूरे ग्रुप के अंदर प्रेशर है तो इसके ऊपर भी प्रेशर बना रह सकता है। कंपनी बढ़िया है, फंडामेंटली अच्छी है, लॉन्ग टर्म के लिए अच्छी है, लेकिन निचले के लेवल, नीचे के लेवल इसके अंदर देखने को मिल सकते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स। अगर आपके कुछ सवाल है तो मुझे नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पस के लिए बनाया है, मेरी तरफ से कोई भी बाई या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.